हेलो दोस्तों, जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज बात करेंगे टेरिटोरियल आर्मी भर्ती के बारे में। यहाँ पे आपको बता दें कि टेरिटोरियल आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सभी के लिए बम्पर पदों पर भर्तियों का ऐलान कर दिया गया है। 18 वर्ष से 42 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। फॉर्म को कैसे आवेदन करना होगा, किस राज्य और ज़िले के लिए ये भर्ती निकाली गई है, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। इस भर्ती में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। इस भर्ती में आपको बता दिया जाए सिलेक्शन प्रोसेस क्या मांगा गया है, यानी कि चयन प्रक्रिया आपकी कैसे होगी, कौन-कौन से कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर पाएंगे, आपका सिलेक्शन कैसे होगा, यानी कि कहने का मतलब ये है कि इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए आपके क्या-क्या डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे, आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। दोस्तों बिना टाइम गवाए चलिए आप सभी को जो ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर लेके चलते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक निवेदन हो कि वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर जो भी नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें, ताकि आने वाले टाइम पर कोई भी नई भर्ती निकल के आए तो आप सभी के पास नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको शॉर्ट में जानकारी दी जाएगी, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर लेके आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे, जो कि यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नेम जो निर्धारित किया गया है वो ta army vacancy है। एग्जाम नेम आपको पता ही होगा जो कि टीए भर्ती है। एप्लीकेशन मोड यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म को बिल्कुल आपको आवेदन करना होगा। कैटेगरी यहाँ पे आपको पता ही होगा दोस्तों, जो कि जॉब कैटेगरी यहाँ पे डिफेंस जॉब है, ये तो आप सभी को पता है। और यहाँ पे जॉब लोकेशन के बारे में बात कर ली जाए तो ऑल ओवर इंडिया यहाँ पे आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे। एग्जामिनेशन सेंटर जो है यहाँ पे ऑल इंडिया है दोस्तों। इस भर्ती में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। अप्लाई मोड यहाँ पे आप देख पा रहे हो, जो कि डायरेक्ट भर्ती की जाएगी। How can apply, यहाँ पे ऑल इंडिया के कैंडिडेट किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वो इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे आपको बता दिया जाए हर स्टेट के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, यानी कि आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे। 28 स्टेट ओनली, यानी कि 28 स्टेट के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। फुल डिटेल्स में आपको सारी जानकारी दी जाएगी दोस्तों, बस वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहिए, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। जेंडर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेल कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। टीआर में भर्ती की जो ये जो भर्ती निकाली गई है इसमें आइए और भी जानकारी आपको दे दी जाए।
तो यहाँ पे टोटल पोस्टों के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे टोटल पोस्टें जो निर्धारित की गई हैं वो आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि सोल्जर जनरल ड्यूटी यानी कि सोल्जर जीडी के पदों पर भर्ती निकाली गई है। सोल्जर क्लर्क एंड यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सोल्जर एसकेटी के पदों पर भर्ती निकाली गई है। सोल्जर क्लर्क स्टाफ ड्यूटी के पदों पर भर्ती निकाली गई है। सोल्जर ट्रेड्समैन यहाँ पे ओनली टेंथवीं पास के पदों पर भी भर्ती निकाली गई है। सोल्जर ट्रेड्समैन दसवीं पास और बारहवीं के पास कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। ओनली आठवीं पास भी आवेदन कर पाएंगे बिल्कुल बिना प्रॉब्लम के। एक्स सर्विसमैन के पदों पर भी भर्ती निकाली गई है। एक्स सर्विसमैन हवलदार के पदों पर भी भर्ती निकाली गई है। यहाँ पर आइए जोन के बारे में बात कर ली जाए। जिन कैंडिडेट को पता ये नहीं है कि जोन यानी कि कौन से जोन में यानी कि कौन सा जोन किस राज्य में आता है तो ये आपको बताएंगे। तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे दोस्तों, जो कि zone first, zone second, zone third, zone fourth पर सारे जोनों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। यहाँ पे सबसे पहले आइए बात कर लीजिए जोन फर्स्ट के बारे में। तो जोन फर्स्ट में आप देख पा रहे होंगे हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब स्टेट के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। दिल्ली, छत्तीसगढ़ इंडिया के कैंडिडेट जोन फर्स्ट में बिलोंग करते हैं। जोन सेकंड के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे आपको बता दिया जाए जो जोन सेकंड में बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़ के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, वो भी जोन टू के। जोन थ्री के बारे में यानी कि जोन थर्ड के बारे में बात कर ली जाए तो आपको यहाँ पे बता दिया जाए, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे असम, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, मिजोरम, इसी प्रकार से आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे दोस्तों। और यहाँ पे आइए बात कर लीजिए जोन फोर्थ के बारे में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि जोन फोर्थ जोन यहाँ पे निर्धारित किए गए हैं वो आप देख पा रहे होंगे आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरल, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे राजस्थान और यहाँ पे कर्नाटक। इसी प्रकार से आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे दोस्तों। यहाँ पे आइए बात कर लीजिए भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस यानी कि चयन प्रक्रिया के बारे में। तो चयन प्रक्रिया जो यहाँ पे निर्धारित की गई है आप देख पा रहे होंगे फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, पीएफटी यानी कि पीएफटी टेस्ट होगा दोस्तों। यहाँ पे इसी प्रकार से आप नोटिफिकेशन को भी चेक कर पा रहे होंगे। पीएफटी टेस्ट होगा, पीएसटी टेस्ट होगा, मेडिकल टेस्ट होगा, यहाँ पे आपका रिटन एग्जामिनेशन यानी कि लिखित परीक्षा होगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा, लास्ट में आप सभी को फाइनल मेरिट भी दी जाएगी। यहाँ पे आइए बात कर लीजिए इस भर्ती की जो ओपन रैली डेट है यानी कि जो एज लिमिट है, इस भर्ती की जो एज लिमिट है वो भर्ती के बारे में आपको बता दिया जाए तो यहाँ पे 16 वर्ष से टोटल टोटल 42 वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। फिजिकल टेस्ट के बारे में बात कर लिया जाए तो यहाँ पे आपको सबसे पहले बताएंगे कि हाइट के बारे में। तो हाइट यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए 160 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। रनिंग यहाँ पे 1600 मीटर की बिल्कुल कंप्लीट करनी होगी। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे 5.33 इंच फीट आपको कूदना होगा।
चेस्ट यहाँ पे 77 से लेकर 82 के बीच में चेस्ट आपका होना चाहिए। वेट कम से कम 50 किलो का आपका होना चाहिए। इस भर्ती की सैलरी के बारे में बात कर ली जाए तो छप्पन हज़ार रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी दी जाएगी। आपकी तीसरे लेवल के आधार पर छः हज़ार दो सौ रुपये और भी बढ़ा कर सैलरी दी जाएगी। और यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे आपको बताएंगे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन निर्धारित की गई है वो नोटिफिकेशन चेक आप कर पा रहे होंगे। जो कि सोल्जर जीडी के पदों पर जो भर्ती निकाली गई उसके लिए सिंपल सिंपल दसवीं के पास कैंडिडेट यानी कि मैट्रिक्स पास कैंडिडेट हर सब्जेक्ट में पैंतालीस परसेंट यानी कि तैंतीस परसेंट से पैंतालीस परसेंट के बीच में मार्क्स आपके हों तो भी इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे इस पोस्ट के लिए। सोल्जर के पदों पर जो भर्ती निकाली है इसके लिए आप देख पा रहे होंगे सिंपल और सिंपल दसवीं के पास कैंडिडेट हर सब्जेक्ट में पैंतीस परसेंट मार्क्स हो फिर भी आप आवेदन कर पाएंगे। सोल्जर कलर के बारे में बात कर ली जाए तो आपको यहाँ पे बता दिया सोल्जर के जो कलर के पदों पर भर्ती निकाली है सिंपल और सिंपल दसवीं के पास कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। किसी भी साइड से पास किए हों, आर्ट साइड या साइंस साइड या कॉमर्स से किसी से भी पास किए हों, आप फॉर्म को आवेदन बिल्कुल कर पाएंगे। हर सब्जेक्ट में कम से कम पचास परसेंट से साठ परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए दोस्तों। और यहाँ पे आइए बात कर लीजिए इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए, यानी कि जो यहाँ पे सोल्जर ट्रेड्समैन के पदों पर भर्ती निकाली गई है, सोल्जर ट्रेड्समैन के जो पदों पर भर्ती निकाली गई है उसके लिए आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो सिंपल सिंपल आठवीं दसवीं पास की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। आईटीआई का सर्टिफिकेट भी बिल्कुल आपके पास होना चाहिए। अधिक जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जाकर आप चेक कर पाएंगे। और यहाँ पे आइए बात कर ली जाए क्या क्या डॉक्यूमेंट यानी कि फॉर्म को आवेदन करने के लिए क्या क्या दस्तावेज लगेंगे तो यही आपको बताएंगे। Photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट कोई कक्षा आठवीं और दसवीं पास की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र और अधिवास प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए। PAN card and Aadhaar card भी आप सभी के पास होना चाहिए। पैन कार्ड अगर या आधार कार्ड आपके पास किसी भी प्रॉब्लम से नहीं है तो कोई दूसरा डॉक्यूमेंट लगा के इस फॉर्म को प्रूफ यानी कि आवेदन आप कर पाएंगे बिना प्रॉब्लम के। तो यहाँ पे आइए बात कर लीजिए इस फॉर्म को आवेदन करने के लिए आपकी एप्लीकेशन फॉर्म फीस कितना निर्धारित की गई है ये आपको बताएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जनरल के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए बिल्कुल सौ रुपये फीस निर्धारित की गई है और अदर कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं यानी कि अदर कैटेगरी के जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए फ़ीस बिल्कुल फ्री है। पेमेंट मोड यहाँ पे आपको बता दिया जाए तो यहाँ पे आप credit card, debit card, net banking, e challan शुल्क मोड के माध्यम से आप पेमेंट को भी जमा कर पाएंगे दोस्तों। और यहाँ पे आइए बात कर लीजिए इस फॉर्म को आवेदन करने की शुरुआती और लास्ट डेट के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आपको बता दिया जाए इसकी शुरुआती डेट के बारे में बात करेंगे तो आपको बता दिया जाए उन्नीस यहाँ पे फरवरी 2024 से इस भर्ती की शुरुआती डेट फिक्स कर दी गई है। इस भर्ती की लास्ट डेट के बारे में अभी तक कुछ भी जानकारी नहीं मिली है। जैसी कुछ भी जानकारी मिलेगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बिल्कुल जरूर दबा लें, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और जहाँ कहीं भी इस भर्ती में कुछ ना समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे।
और आपको एक ज़रूरी बात बता दें कि आप किस राज्य और ज़िले से बिलोंग करते हैं, आप अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए ताकि आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बता सकें। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।